हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शुभम। दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारी क्लास में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं एनाटॉमिकल स्टडीज़ का एक टॉपिक जो कि है टीएस ऑफ Dhatura leaf के बारे में। दोस्तों जो डिप्लोमा इन फार्मेसी कर रहे हैं उनके लिए ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनके फाइनल एग्जाम में इससे एक क्वेश्चन तो पूछा जाना एकदम कंपलसरी होता है, ठीक है। और वो क्वेश्चन 8 नंबर से लेके 16 नंबर तक के पूछा जाता है, जिसमें आपको कम से कम 3 से 4 पेज मैटर लिखना जरूरी होता है। और ये डिपेंड करता है आपसे क्वेश्चन कितने नंबर का पूछा गया है एग्जाम में। अगर क्वेश्चन सिर्फ 8 नंबर का है तो वहां पर सिर्फ और सिर्फ आपको माइक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर्स लिखने होते हैं, सिर्फ टीएस के बारे में आपको डिस्कस करना होता है। लेकिन अगर क्वेश्चन 16 नंबर का आता है तो वहां पर आपको 3 स्टेप में लिखना होता है, जो कि मैंने PDF जो अटैच की है उसमें सब कुछ दिया गया है। आपको इजी से इजी और स्टैंडर्ड मैटर मैंने प्रोवाइड किया है। कई बुक को फॉलो करके मैं ये PDF बनाता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप उसे डाउनलोड करके आराम से स्टडी कर सकते हैं। और ये चैलेंज करता हूँ कि अगर आप इस लेक्चर को एक बार देख लेंगे तो किसी भी लीफ की टीएस हो आप आसानी से उसे करके आएंगे, एग्जाम में वो क्वेश्चन आप छोड़ के नहीं आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एकदम सिंपल सा और बेसिक कॉन्सेप्ट बताऊंगा जिसकी मदद से आप किसी भी प्लांट के लीफ की नेमिंग कर सकते हैं, उसके टीएस के स्ट्रक्चर्स को डिफाइन कर सकते हैं और उनके फंक्शंस के बारे में लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे Dhatura leaf के मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बारे में। इसके बाद में हम डिस्कस करेंगे इसके माइक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर्स, दैट मीन्स इसके ट्रांसवर्स सेक्शंस के बारे में, ठीक है। तो ये है स्ट्रक्चर ऑफ Dhatura leaf। दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर ये जानेंगे कि लीफ का कौन सा पार्ट क्या कहलाता है। इसके बाद में हम डिस्कस करेंगे कि आखिर ये पार्ट Dhatura leaf में कैसा होता है, दैट मीन्स जैसे एपेक्स है, ठीक है, तो ये एपेक्स कैसा होता है Dhatura leaf में, इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं इसके पार्ट्स के बारे में। तो जो अपर मोस्ट स्ट्रक्चर होता है लीफ का, ठीक है, जो आपको एकदम नैरो सा दिख रहा है, ये है हमारा एपेक्स। और दूसरा जो एरो है ये डिनोट कर रहा है लीफ की मार्जिन को, दैट मीन्स लीफ का किनारा कैसा है, ठीक है। और जो तीसरा एरो है हमारा वो डिनोट कर रहा है लीफ की मिड रिब को, और जो अगला एरो है वो डिनोट कर रहा है लीफ ब्लेड या लीफ लेमिना को, और जो लास्ट वाला एरो है हमारा वो डिनोट कर रहा है लीफ पेटियोल को, दैट मीन्स वो पॉइंट जहां से लीफ स्टेम से अटैच्ड होती है, ठीक है। जो स्वेलन सा पार्ट होता है, हल्का सा फूला हुआ पार्ट होता है, उसको हम बोलते हैं पेटियोल, ठीक है। जिन लीव्स में पेटियोल नहीं पाया जाता है उन लीव्स को हम बोलते हैं सेसाइल लीव्स, ठीक है। तो अब आइए डिस्कस कर लेते हैं कि आखिर Dhatura leaf में ये सारे स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स क्या होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसको इसके कलर से। तो इसका कलर होता है येलोइश ग्रीन। फिर आता है इसका साइज। तो इसका साइज जो है ये लेंथ में 8 से 25 सेंटीमीटर तक की होती है, ठीक है। और इसकी जो विड्थ होती है, चौड़ाई जो होती है, ये होती है 7 से 15 सेंटीमीटर। फिर बात करते हैं इसके शेप के बारे में, ठीक है। तो इसका शेप होता है ओवेट। ओवेट मतलब होता है अंडाकार, ये देखने में अंडाकार होती है, ठीक है। फिर बात करते हैं इसके मार्जिन के बारे में, दैट मीन्स लीफ का किनारा कैसा होता है। तो इसकी मार्जिन होती है डेंटेट। ये बहुत सारे लीफ के मार्जिन्स दिए गए हैं, आप डेंटेट में देख सकते हैं। जैसे नीम की लीफ होती है उसका किनारा आपने देखा होगा दांतदार होता है, दांत नुमा होता है, ठीक है। इसी मार्जिन को हम बोलते हैं डेंटेट मार्जिन और यही मार्जिन Dhatura leaf में पाई जाती है, ठीक है। अगली है सरफेस। तो सरफेस कैसी होती है? ये सरफेस होती है ग्लेब्रेसेंट। ग्लेब्रेसेंट का मतलब होता है जहां पर ट्राइकोम हेयर ना पाए जाए। अभी इसके बारे में हम T.S में डिस्कस करेंगे, यहां पर आप सिर्फ समझ लीजिए कि सरफेस कैसी होती है, ठीक है। अगला है हमारा पेटियोल। तो पेटियोल मैंने बताया अटैचमेंट पॉइंट होता है जहां से लीफ स्टेम से अटैच्ड होती है, ठीक है। तो इसमें नॉर्मल पेटियोल पाया जाता है, ना स्मॉल होता है और ना ही बिग होता है, ठीक है। अगला है हमारा एपेक्स। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे लीफ में कि इसका जो पॉइंट है, ठीक है, अपर मोस्ट स्ट्रक्चर जो है ये बहुत ही शार्प है, ठीक है, इसीलिए इसका एपेक्स जो होता है ये होता है एक्यूट टू एक्यूमिनेट, ठीक है। एक्यूट का सीधा सा मतलब होता है शार्प पॉइंट, ठीक है। तो ये थे मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स। और अब हम बात करेंगे इसके microscopical characters, that means transverse sections के बारे में। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट बताऊंगा जिसकी मदद से आप इसको आसानी से एग्जाम में लिख सकते हैं, ठीक है। वैसे तो मैंने PDF अटैच कर दिया है, आपको एग्जाम में कैसे लिखना है, कैसे रिप्रेजेंट करना है, diagram कैसे बनाना है, ये सब कुछ मैंने PDF में दिया है और इसकी मदद से आप अच्छे नंबर गेन कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं अपने कॉन्सेप्ट के बारे में। तो कॉन्सेप्ट एकदम सिंपल सा है। यहाँ पर हम लीफ के T.S को सबसे पहले उसके बेसिक स्ट्रक्चर्स में डिवाइड करेंगे, ऐसे एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर जो कि हर एक लीफ के T.S में पाए जाते हों, ठीक है। तो सबसे पहला वो स्ट्रक्चर है हमारा एपिडर्मिस, और दूसरा है मेसोफिल, और तीसरा स्ट्रक्चर है वैस्कुलर बंडल्स जो कि मिड रिब में पाए जाते हैं। देखिए मैं इतना बेसिक से आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप केवल एक लीफ की T.S तैयार कर लीजिए, बाकी सारे ये स्ट्रक्चर सिमिलर ही होंगे आपकी जितने भी लीफ की T.S हैं। बस अंतर सिर्फ इतना होगा कि किसी में ट्राइकोम्स हेयर नहीं पाए जा रहे हैं, किसी में कैल्शियम क्रिस्टल्स पाए जाएंगे, किसी में स्टोमेटा जो होंगे वो अलग तरह के होंगे, ठीक है। अंतर सिर्फ इतना ही होगा, बाकी ये सारे स्ट्रक्चर सिमिलर ही होते हैं, ठीक है। तो आइए अब ये देख लेते हैं कि आखिर ये बेसिक स्ट्रक्चर जो है ये लीफ की T.S में कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एपिडर्मिस के बारे में। तो जो आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर होता है लीफ का, सरफेस पे आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर जो होता है वो होती है हमारी एपिडर्मिस, ठीक है। अब सरफेस दो होती हैं, एक ऊपर वाली सरफेस और एक नीचे वाली सरफेस। तो अपर सरफेस पे जो आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर होता है उसे हम बोलते हैं अपर एपिडर्मिस, और जो लोअर सरफेस पे आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर होता है उसे हम बोलते हैं लोअर एपिडर्मिस। तो दो तरह की एपिडर्मिस हो गई आपकी, एक अपर एपिडर्मिस और एक लोअर एपिडर्मिस, ठीक। तो अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर एपिडर्मिस में कौन-कौन से स्ट्रक्चर पाए जाते हैं। तो आपको यहाँ पर एक थिन ग्रीन कलर की लेयर दिख रही होगी, ठीक है, एक ऊपर भी और एक नीचे भी, तो वो है हमारी क्यूटिकल लेयर जो कि प्रोटेक्शन का काम करती है और ये प्रोड्यूस की जाती है बाय द एपिडर्मल सेल, ठीक है। और दूसरा स्ट्रक्चर है हमारा जो कि एपिडर्मिस पर ही पाया जाता है, वो है ट्राइकोम हेयर, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ ट्राइकोम हेयर जो होते हैं वो बहुत ही लेस क्वांटिटी में होते हैं, इसीलिए इसकी सरफेस ग्लेब्रेसेंट होती है। लेकिन कुछ स्पीसीज ऐसी होती हैं जिनकी सरफेस पब्सेंट होती है, दैट मीन्स वो ट्राइकोम हेयर कंटेन करते हैं। और तीसरा स्ट्रक्चर है हमारे जो कि एपिडर्मिस पर ही पाया जाता है, एपिडर्मिस कंटेन करती है, वो है स्टोमेटा, ठीक है। तो जो अपर एपिडर्मिस होती है उस पे नंबर ऑफ स्टोमेटा जो होते हैं वो लेस होते हैं as comparison to lower epidermis, ठीक है। लोअर एपिडर्मिस जो होती है वो नंबर ऑफ स्टोमेटा ज्यादा कंटेन करती है। तो ये थे वो स्ट्रक्चर जो कि एपिडर्मिस पर पाए जाते थे, एपिडर्मिस कंटेन करती थी। अब हम बात करते हैं मीजोफिल के बारे में। तो मीजोफिल कौन सा पार्ट है? Between the upper epidermis and lower epidermis जो पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं मीजोफिल। और ये पार्ट Dhatura leaf में डिफरेंशिएट होता है, डिवाइड होता है इनटू टू पार्ट्स, पहला पॉलीसेड सेल्स और दूसरा क्रिस्टल लेयर में। तो पॉलीसेड सेल्स आपको दिख रही होंगी जो अपर एपिडर्मिस के जस्ट नीचे आपको जो इलोंगेटेड सेल की लेयर दिख रही है वो है हमारी पॉलीसेड सेल्स, ठीक है। Just below to upper epidermis single layer of elongated cell is present called as palisade cell. और ये कंटेन करती है क्लोरोप्लास्ट, और क्लोरोप्लास्ट का काम क्या होता है? फोटोसिंथेसिस का। तो पॉलीसेड सेल्स क्या करती हैं? ये फोटोसिंथेसिस में हेल्प करती हैं क्योंकि ये क्लोरोप्लास्ट सेल्स कंटेन करती हैं। तो ये हो गया इसका फंक्शन। दूसरा स्ट्रक्चर है मीजोफिल का क्रिस्टल लेयर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको क्रिस्टल लेयर क्यों नाम दिया? देखिए यहाँ पर जो इरेगुलर सेल्स हैं हमारी, ये कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल कंटेन करती हैं, इसलिए इन लेयर्स को हम बोल देते हैं क्रिस्टल लेयर। ये सिंगल लेयर सेल्स होती हैं और प्रेजेंट होती हैं just below to palisade cells, ठीक है। तो ये था all about the mesophyll and their structure. अब हम बात करते हैं लीफ के तीसरे बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में जो कि है मिडरिब। तो मिडरिब क्या होती है? जो सेंट्रल थिक लीनियर स्ट्रक्चर होता है जो कि हेल्प करता है लीफ को उसकी अपराइट पोजीशन के लिए, वो कहलाती है हमारी मिडरिब, ठीक है। ये लीफ का सबसे हार्ड पार्ट होता है और ये कंटेन करते हैं वैस्कुलर बंडल्स, ठीक है। वैस्कुलर बंडल्स में दो चीजें होती हैं, एक होता है जाइलम और एक होता है फ्लोएम। तो जाइलम का फंक्शन होता है वाटर का कंडक्शन करना थ्रू आउट द प्लांट, और जो फ्लोएम होता है इसका कार्य होता है फूड को कैरी करना थ्रू आउट द प्लांट, ठीक है। तो ये थे मिडरिब और उनके एडिशनल स्ट्रक्चर जाइलम और फ्लोएम के फंक्शंस के बारे में। तो दोस्तों अब लास्ट में मैं आपको ये बता दूं कि इसकी टीएस के लिए आप दो तरह के स्ट्रक्चर बना सकते हैं, ठीक है। ये दोनों स्ट्रक्चर सही हैं, आपको जो इजी लगे आप वो स्ट्रक्चर बना दीजिए, दोनों ही स्ट्रक्चर में आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। तो दोस्तों ये था all about the transverse section of Dhatura leaf के बारे में। Please friends like and subscribe to my channel.